हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल जो बाजार में मार्केट्स वगैरह में Chole मिलते हैं, Chole भटूरे वाले Chole, और बहुत टेस्टी लगते हैं। इसमें वो आलू डाल के देते हैं भुने हुए, और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बहुत ही आसान तरीके से घर में तैयार करेंगे बिल्कुल, और कुछ भी बाहर से नहीं लाएंगे, बहुत कम मसालों से तैयार करेंगे। बाहर के Chole ज़्यादा खाने से नुकसान कर जाते हैं, ये आपको नुकसान भी नहीं करेंगे, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं करेंगे। और खाने में टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसे ही आएगा, जैसा हमें ढाबों पे मिलता है। और ये सैटरडे मार्केट लगती है, सोम बाजार लगते हैं, मंगल बाजार लगते हैं, उसमें इतना टेस्टी लगते हैं। यही बिल्कुल तैयार करेंगे और बहुत झटपट बन के तैयार हो जाएंगे, कोई ज़्यादा इसमें झंझट भी नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए मैंने रात को ही Chole भिगो लिए थे। आप तीन चार चार घंटे पहले छोलों को भिगो लीजिए। काबुली चने भी बोलते हैं इन्हें। एक कुकर में डाल लेंगे धोकर इन्हें अच्छे से। कुकर में थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक पोटली तैयार करेंगे चाय पत्ती की। चाय पत्ती को उसमें बांध कर और फिर हम इसे कुकर में डालेंगे। और कुकर में डालेंगे इसमें हम दो कटोरी, तीन कटोरी पानी डालिएगा, तीन भी डाल सकते हैं, दो भी। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, पोटली भी इसमें डाल देंगे। और अब हम कुकर में लगाएंगे चार सीटी। और अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने तीन प्याज लिए हैं, सात आठ लहसुन की कलियां ली हैं और एक हरी मिर्च लेकर हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। एक टमाटर, दो टमाटर हैं ये, दो टमाटर को ग्राइंड किया। आजकल टमाटर बहुत महंगा ना, तो बड़ा वो आती है उसके लिए कि थोड़ा ही कम ही डालें, कम टमाटर से भी टेस्टी बन के तैयार होंगे। अब एक कढ़ाई में एक डेढ़ चमचा के करीब सरसों का तेल लेंगे, मस्टर्ड दो तीन इसमें तेज पत्ते डालेंगे, चार इसमें लौंग डालेंगे, साबुत लौंग, और इसमें लहसुन प्याज का पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच इसमें, ये घर की पिसी हल्दी है तो ज़्यादा नहीं है, आप बाहर की यूज़ करते हैं तो आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे फ्रेंड्स। बस इतना ही मसाला डालेंगे और अच्छे से प्याज को भून लेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक प्याज तेल को बिल्कुल छोड़ने ना लग जाए, इसमें से अपने आप तेल ऊपर आने लग जाएगा। अभी भी प्याज भूनते वक्त इसमें नमक नहीं डालते, नहीं तो प्याज पानी छोड़ने लग जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से ये भुन गई है, तैयार हो गई है। जो Chole हमने उबाले हैं फ्रेंड्स, इसमें दो तीन चमचे मार लेंगे, जिससे कि ये थोड़े से Chole फूट जाएं। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले में Chole Masala, एवरेस्ट का भी ले सकते हैं आप, कोई भी मसाला डाल सकते हैं, Chole Masala. अब इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे और टमाटर के पेस्ट को भी अच्छे से भून लेंगे दो तीन मिनट के लिए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ मुझे Like, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। बेल आइकन को दबाइए जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और देखिए फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के अब हम इसमें नमक डालेंगे। और फ्रेंड्स, ये खाने में बिल्कुल मार्केट से भी बेटर लगेंगे और बहुत ही टेस्ट आता है, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं। ऐसे ही कम मसाले की रेसिपी देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड, मैंने अभी इसमें Chole डाल दिए हैं और जितना आप इसे पतला रखना चाहते हैं पतला रखिए। अब इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से तेज़ फ्लेम पर गैस के पकाएंगे। और देखिए फ्रेंड, Chole बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं।
एकदम टेस्टी वाले, बिल्कुल मार्केट बाजारों वाले Chole बनके तैयार हुए हैं। अब हम इसके लिए आलू तैयार करेंगे। मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें छील लेंगे। आप चाहें तो Chole के साथ ही इन आलू को उबाल सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा काला पड़ जाएंगे अगर उसके साथ उबालेंगे, क्योंकि हमने चाय पत्ती भी डाली थी उसमें। और अब इन्हें हम छोटे छोटे पीसेस में नहीं काटेंगे, एक आलू में से सिर्फ चार ही पीस करेंगे, आठ पीस करेंगे, चार पीस करेंगे, मतलब बड़े बड़े पीस काटने हैं, छोटा नहीं काटना है इसे। इन्हें काट के तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में दो छोटे चम्मच हम तेल लेंगे, मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल, और उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। इस, इन्हें जीरे वाले आलू भी कह सकते हैं आप फ्रेंड्स, जीरा आलू भी कह सकते हैं। अब इन्हें हम आलू को डाल देंगे इस पे। इसमें डालेंगे आधी चम्मच हल्दी, हल्दी पाउडर, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच इसमें थोड़ा सा हम चाट मसाला डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, आधा चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये बनकर एकदम से झटपट तैयार हो जाते, कोई इतनी झंझट नहीं है इसे बनाने के लिए। इसे चाट भी कह सकते हैं आप आलू की, ये वैसे भी खाने में टेस्टी लगती है। और हल्का हल्का इसे चलाते हुए भून लेंगे। गैस का फ्लेम स्लो रखेंगे, नहीं तो ये जलने लग जाएंगे, नीचे से कुरकुरे हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। और देखिए फ्रेंड्स, और हल्का हल्का सा इन पे पानी का छींटा देंगे थोड़ा सा, और ये बिल्कुल तैयार हो गए हैं। और अब इन्हें प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे फ्रेंड्स। और अब हम इन्हें छोलों के साथ, सब्जी के साथ या इसे चावल के साथ भी ये Chole बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स खाने में। ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए और बहुत आसान तरीके से बनाने के लिए प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब जरूर कीजिए फ्रेंड्स, Like कीजिए, शेयर कीजिए। Thank You For Watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।